नमस्कार। और वैसे तो आज durandcup का सेमीफाइनल का फर्स्ट मैच है तो उसके बारे में बात करना चाहिए, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी एक सीरियस बात करना चाहता हूं जो कि indianfootballteam से रिलेटेड है, क्योंकि कभी भी मेरे लिए तो हमेशा indianfootballteam ही पहले आती है, तो पहले उसके बारे में बात करना जरूरी है। उसके बाद हम जो सेमीफाइनल है उसकी बात करते हैं। तो देखिए, जैसे कि आप में से काफी लोगों को ये पता होगा कि हमारी जो टीम है अंडर 23 qualifiers के लिए जा रही है। 6 सितंबर को हमारा पहला मैच है मालदीव से, जो कि चाइना में होगा ये अंडर 23 qualifiers. और हमारा जो ग्रुप है, हमारे ग्रुप में यूएई, चाइना जैसी अच्छी टीम्स है। तो इसके लिए हमको क्या चाहिए? एक स्वाभाविक सी बात है, हमको बहुत अच्छी प्रिपरेशन चाहिए। अगर हमको बहुत अच्छा करना है qualifiers में, एशिया कप के लिए क्वालिफाई करना है तो स्वाभाविक सी बात है अच्छी प्रिपरेशन, उसी के बाद अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आएगा, और अच्छा परफॉर्मेंस निकल के आएगा तभी अच्छा रिजल्ट आएगा, तभी हमारी ज्यादा जो पॉसिबिलिटीज है अंडर 23 एशिया कप, जो कि हम अभी तक क्वालिफाई नहीं कर पाए कभी भी, हम फाइनली क्वालिफाई कर पाएंगे। और इस बार उम्मीद हमको थी पहले से भी, लेकिन जो प्रिपरेशन है उसमें कुछ लोचे हो रहे हैं। क्या लोचे हो रहे हैं आपको बताना चाहूंगा। जैसे कि आपको पता है हमारा कैंप निर्धारित हुआ था 12 अगस्त से, लेकिन उस टाइम पे isl क्लब्स और ये सब माने नहीं। अब जो 25 अगस्त से कैंप चालू हुआ उसमें 28 प्लेयर्स को कॉल अप मिला था, तो 28 में से केवल 12 प्लेयर्स कैंप के लिए आए, बाकी प्लेयर्स को isl के जो क्लब्स है उन्होंने रिलीज ही नहीं किया। तो कोच जो है काफी चिंतित है, क्योंकि विदाउट प्रिपरेशन जाएंगे तो वहां मुंह की खाएंगे, कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि हम क्वालिफाई कर पाएंगे अगर बिना प्रिपरेशन के जाएंगे तो, क्योंकि अदर टीम्स प्रिपरेशन कर रही है। मैं आपको बताना चाहूंगा अदर जितने भी टीम्स हैं उनके कैंप्स ऑलरेडी चालू हो चुके हैं, उनकी प्रिपरेशन चालू हो चुकी है। और इवन जो हमारी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज है ना, वियतनाम, इंडोनेशिया, म्यांमार, ये सब जो आती है, उनके इधर तो अभी चैंपियनशिप भी हुई एक, तो उनकी टीम्स इतना रेगुलर, मतलब अभी चैंपियनशिप हुई, अभी कैंप फिर चलेगा, तो उनकी टीम कितना अच्छे से प्रिपेयर होकर आ रही है। तभी आप देख भी सकते हैं कि उनकी जो टीम्स है यूथ लेवल पे कहें अंडर 23 लेवल तक तो काफी अच्छा कर रही है, और धीरे-धीरे उनकी जो टीम्स है सीनियर टीम्स भी काफी अच्छा हो रही है। तो वही हम भी डिमांड करते हैं कि हमारी टीम को भी कैंप, हमारी टीम को एक्सपोजर वो सही से दिया जाए। तो यहाँ पर aiff जो है हमारी ऑल india football फेडरेशन, वो तो जो भी कोचेस कह रहे हैं वो करने के लिए रेडी है, कैंप वगैरह सब देने के लिए रेडी है। लेकिन अभी यहाँ पर isl क्लब्स जो है वो प्लेयर्स रिलीज नहीं करना चाह रहे हैं। तो देखिए अभी केवल 5 क्लब्स है जिन्होंने अपने प्लेयर्स रिलीज किए, तो ऐसे 12 प्लेयर्स कैंप में आए हैं। और जो हमारे कोच है क्लिफोर्ड मिरांडा, उन्होंने भी यही स्टेटमेंट दी है कि यहाँ पर जो है बड़ी पिक्चर हमको देखना है, हमारा india है ना, india देखना है यहाँ पर, जो india कितनी ग्रोथ करेगा अगर हमारी नेशनल टीम्स अच्छा करेगी तो। तो यहाँ पर लेकिन क्लब्स का क्या कहना है कि हम fifa विंडो आएगी उसी में प्लेयर्स रिलीज करेंगे, जो कि 4 सितंबर से 12 सितंबर तक है। अब यहाँ पर ये बिल्कुल भी इलॉजिकल चीज हो जाएगी, क्योंकि 4 सितंबर को हमको चाइना के लिए ट्रेवल करना है, 6 सितंबर को हमारा पहला मैच है। तो 4 सितंबर को अगर आप प्लेयर छोड़ेंगे ही तो उनकी ट्रेनिंग कैसे हुई? तो इसका ये मतलब होगा कि हमारा जो ग्रुप है उसमें अदर टीम्स अच्छी प्रिपरेशन के साथ आएगी, हम विदाउट प्रिपरेशन मतलब डायरेक्टली चले जाएंगे, डायरेक्टली खेल रहे, तो आप सोचिए क्या कॉम्बिनेशन अच्छा बन पाएगा? बिल्कुल नहीं बन पाएगा। सवाल ही पैदा नहीं होता कॉम्बिनेशन अच्छा बन पाए, बिकॉज अभी भी अगर 25 अगस्त से कैंप चालू होता तो भी वो कैंप उतना अच्छा नहीं होता, लेकिन फिर भी कोच के द्वारा काफी वर्क किया जा सकता था। लेकिन अभी तो आप देख सकते हैं इतने दिन हो भी चुके हैं और केवल कुछ चंद दिन बचे और हम डायरेक्टली खेलने वाले हैं अंडर 23 Asian Cup qualifiers. तो अभी भी प्लेयर्स पहुंचे नहीं है कैंप तक, अभी भी isl क्लब्स जो है रिलीज नहीं किए हैं, तो ये बहुत बड़ी चिंता का विषय है। अब देखिए यहाँ पर हर कोई फुटबॉलर या फैन यही कहेगा कि पहले कंट्री के बारे में सोचना चाहिए और उसके बाद जो है वो क्लब के बारे में सोचना चाहिए। तो देखिए सिंपल सी बात है, क्लब मैनेजमेंट का डिसीजन है, उनकी जिम्मेदारी, उनको सोचना पड़ेगा, क्योंकि फैंस का है या aiff का है वो तो कंट्री को ही फर्स्ट सोचेगा, सिंपल सी बात है। तो अब देखिए अदर कंट्रीज में भी लीग्स चल रही है, लेकिन उनके क्लब्स तो छोड़ रहे हैं उनके प्लेयर्स को, उनको कोई दिक्कत नहीं हो रही, लेकिन हमारे जो क्लब्स है वो नहीं छोड़ रहे हैं। और मुझे भी यही लगता है कि उन प्लेयर्स को रिलीज करने से क्लब्स पे कोई एक्स्ट्रा बर्डन जैसा कुछ नहीं आने वाला, मुझे तो नहीं लगता इतना कुछ फर्क पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर मैं सिंपल सी एक बात क्लियर करना चाहता हूँ सभी फैंस से। देखिए अगर हमारी अंडर 23 टीम Asian Cup qualifiers जो अंडर 23 का, इसमें अगर अच्छा नहीं करेगी ना तो कोच को ब्लेम ना किया जाए, क्योंकि उनको सही टाइम जो है प्रिपरेशन का नहीं मिल रहा है। तो अगर हमारी टीम अंडर 23 qualifiers में अच्छा नहीं करेगी तो कोच को ब्लेम करना सही नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने तो 12 अगस्त से कैंप मांगा था, लेकिन फिर भी 25 अगस्त से मिला, 25 अगस्त से भी उनको पूरे प्लेयर्स नहीं मिले। तो जब इंसान प्रिपेयर ही नहीं करके जा रहा है तो वहां परफॉर्मेंस अच्छा नहीं देगा ना, तो इसलिए कोच के ऊपर ब्लेम ना किया जाए वहां पे जो भी रिजल्ट आएगा, इसलिए मैं ये बोलना चाह रहा हूं, ठीक है। और इसके ऊपर आप क्या कहना चाहते हैं, आपको क्या लगता है आपको कि isl क्लब्स जो है उनको अपने प्लेयर्स को छोड़ना चाहिए? 5 क्लब्स अगर छोड़ सकते हैं तो बाकी भी छोड़ ही सकते हैं, ये मेरा ऐसा मानना है। बाकी आपके जो विचार है इसके ऊपर आप जरूर बताइएगा। और अब हम बात कर लेते हैं durandcup की, क्योंकि durandcup जो है एकदम एक्साइटिंग मोड पे आ चुका है, सेमीफाइनल्स में आ चुके हैं और आज है पहला semifinal northeastunited versus east Bengal और 31 अगस्त को होगा mohun bagan versus FC goa। तो आज का जो मैच है, दोनों ही मैच काफी एक्साइटिंग होने वाले हैं बिल्कुल, क्योंकि चारों टीम्स ने थ्रू आउट द टूर्नामेंट काफी शानदार परफॉर्मेंस दिया है और ईस्ट बंगाल ने तो एक बहुत बड़ा जो है सरप्राइज भी दिया था मोहन बागान को हराकर। तो ईस्ट बंगाल से काफी एक्सपेक्टेशन हाई है, नॉर्थ ईस्ट से काफी एक्सपेक्टेशन अब बढ़ चुकी है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट जो है किसी ने इतना सोचा नहीं था कि इतना अच्छा परफॉर्म करेगी इतना खराब सीजन निकलने के बाद, लेकिन टीम काफी अच्छा कर रही है और होप्स उनसे भी काफी नॉर्थ ईस्ट के जो फैंस है अब उनके चेहरे पर एक खुशी आई है कि फाइनली नॉर्थ ईस्ट अब अच्छा कर रही है, सेमीफाइनल में है और बस एक जीत दूर है और सीधे फाइनल में। और ईस्ट बंगाल फैंस के लिए भी काफी खुशी की बात है क्योंकि काफी टाइम से ईस्ट बंगाल अच्छा नहीं कर रही है, इस साल उनकी टीम ऐसा लग रही है कि दे विल डू समथिंग, क्योंकि कोच अच्छे हैं, प्लेयर्स अच्छे हैं, परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है। और इसी के बाद अगर दूसरे सेमीफाइनल की भी बात करें तो वो भी बहुत जोरदार होने वाला है, एफसी गोवा। मतलब एफसी गोवा से इस साल एक्सपेक्टेशन हाई है बिकॉज ऑफ उनके न्यू कोच और जिस तरह का परफॉर्मेंस चल भी रहा है उनका, और जिस तरह से उन्होंने चेन्नईयन को हराया था, तो अभी एफसी गोवा के फैंस एकदम होप्स उनकी बहुत बढ़ चुकी है। और सेम टाइम पे मोहन बागान की बात करें तो मोहन बागान भी जिस तरह से मुंबई सिटी को हराकर आई है तो इसको आप एक तरीके से स्पेनिश क्लास भी बोल सकते हैं, because Ferrando and Manolo Marquez दोनों स्पेनिश कोचेस हैं। Game play ball possession based ही होता है स्पेनिश लोगों का, तो ये क्लास भी काफी खतरनाक होगा। और देखिए फाइनल की प्रेडिक्शन की बात करें तो काफी फैंस ये बोल रहे हैं कि हमको तो डर्बी चाहिए फाइनल में, मतलब मोस्टली ऐसा चाह रहा है कि हमको डर्बी चाहिए फाइनल में। तो देखते हैं, देखिए होने को तो कुछ भी हो सकता है। एफसी गोवा भी क्योंकि बहुत स्ट्रांग है तो आप इतना लाइटली उनको भी नहीं ले सकते इधर से। और उधर नॉर्थ ईस्ट भी बहुत स्ट्रांग है अभी फिलहाल में, उनका गेम प्ले काफी अच्छा चल रहा है, उनके प्लेयर्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, सभी फॉर्म में चल रहे हैं, तो एक्सपेक्टेशन भाई उनकी भी अच्छी रहेगी। तो काफी एक्साइटिंग मैचेस है और देखते हैं कि कौन फाइनली जगह बनाता है फाइनल्स में। तो आप जो कुछ भी कहना चाहें इंडिया टीम को लेकर, मतलब अंडर 23 टीम को लेकर, उनके कैंप को लेकर, और isl क्लब्स जो रिलीज नहीं कर रहे प्लेयर्स, इसके ऊपर आपके क्या विचार है आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और durandcup के लिए आपके क्या प्रेडिक्शंस है आप वो भी जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।